नमस्कार साथियों, मैं Pankaj Singh एक बार फिर से आपके चैनल पर स्वागत करता हूं। साथियों, हमने देखा पिछले अध्याय में किस प्रकार से एक विदेशी आक्रांता Babar ने Kabul से चल करके भारत में आकर के एक मगरूर सुल्तान, दिल्ली के मगरूर सुल्तान ibrahim lodi के घमंड को कुचला और हरियाणा में स्थित पानीपत के उस मशहूर मैदान में 21 अप्रैल 1526 को उसकी विशाल सेना को हरा करके भारत में स्थायी रूप से रहने के लिए अपना मार्ग प्रशस्त किया। हमने देखा अब Babar अभी तक निष्कंटक नहीं था, पानीपत तो जीत चुका था, भारत में उसके रहने का मन बन चुका था। यद्यपि उसके सैनिक थोड़े इधर उधर विचलित हो रहे थे कि बहुत दिन हो गया निकले हुए, अब चलते हैं घर पर, लेकिन Babar को जाना नहीं था। Babar का भी सबसे बड़ा कांटा था राणा संग्राम सिंह। जी हां, आज हम लोग देखेंगे वह वीरता का वह दौर जो राणा प्रताप में भी शायद नहीं था, khanwa ka yuddh. khanva का युद्ध। साथियों, आपने सब सुना होगा कि 1526 में पानीपत का युद्ध, 1527 में khanwa का युद्ध, 1528 में चंदेरी का युद्ध, 1529 में बंगाल और बिहार के संयुक्त सेना से युद्ध, ठीक है, घाघरा का युद्ध। लेकिन जनरली भूल जाता है। अब हम लोग कहानी किस्सा के साथ चलते हैं, याद रहेगा आपको। khanwa का युद्ध माने वह राणा संग्राम सिंह, rana sanga, जिसकी वीरता के किस्से आज भी कहे जाते हैं। यद्यपि मीडिया में प्राथमिकता मिली है राणा प्रताप सिंह को, जबकि उनसे ज्यादा बहादुर बप्पा रावल और राणा कुंभा के वंशज मिस्टर राणा संग्राम सिंह, इनकी कहानी आप थोड़ा जानते हैं, क्योंकि जब Babar ने दिल्ली को जीत लिया, आगरा पर कब्जा कर लिया, तब एक कहानी आती है कि rana sanga ने एक पत्र भेजा था या किसी तरह संदेशा कहलवाया था कि हमारे आपस में हम लोग मिलकर के ibrahim lodi पर आक्रमण करेंगे, आप उत्तर से करो, आप यहां से इधर से उत्तर से करो, ये हरियाणा, और मैं अब राजस्थान इधर है, इधर से मैं करूंगा। जी हाँ, आगरा की तरफ से, ये आगरा, ये ध्यान दीजिएगा, ये आगरा, तो आगरा की तरफ से करूंगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। पानीपत के युद्ध में राणा संग्राम सिंह का बिल्कुल कोई योगदान नहीं था। वह सिर्फ ये देख रहे थे कि Babar आएगा, जीतेगा, ठीक है, अफगानियों को हराएगा और चला जाएगा। लेकिन Babar ने एक आरोप लगाया राणा संग्राम सिंह पर या rana sanga पर कि तुमने हमारी सहायता नहीं की, हमारे बीच जो संधि हुई थी उसका भंग किया है। यद्यपि कहीं इसका प्रमाण नहीं मिलता है, लेकिन बाबरनामा में उसने कहा है, चाहे राजपूतों को मान मर्दन करने के लिए या आ, हमारे इतिहास को थोड़ा सा कलुषित करने के लिए, चाहे जिस भी वजह से, लेकिन ये माना जाता है कि राणा सांगा ने इनको इनवाइट किया था। ठीक है, तो Babar को लगा कि ये दिल्ली तो यहाँ कब्जा हो गया, पानीपत का मैदान यहाँ था, दिल्ली कब्जा हो गया, ये आगरा कब्जा हो गया। अब असली बचा था सीमा से सटे हुए प्रदेश कुछ थे, इधर मध्य प्रदेश, इधर राजस्थान, लेकिन यहाँ का जो राणा संग्राम सिंह थे उनसे अब युद्ध करना लाजमी हो गया, अनिवार्य हो गया। ठीक है, उनको लगा कि नहीं आ, अब यहां पर अगर नहीं हराता हूं तो हमारे सेना का मनोबल टूट जाएगा और लोग लौटने के लिए जिद करने लगेंगे। तो राणा संग्राम सिंह को देखते हैं, थोड़ी सी कहानी इनकी देखते हैं। साथियों, शायद आपको पता होगा राणा संग्राम सिंह वही है जिनकी बहू थी मीराबाई। राणा संग्राम सिंह वही है जिनके बेटे विक्रमादित्य थे, जिन्होंने मीराबाई को बहुत कष्ट दिया। राणा संग्राम सिंह वही है जिनके बेटे उदय सिंह थे, और जिस उदय सिंह के बेटे राणा प्रताप हुए, यानी राणा प्रताप उनके पोते थे। जी हाँ, राणा संग्राम सिंह वही है जिनके काल में उदय सिंह को बचाने के लिए panna dhai ने अपने बेटे चंदन का बलिदान किया। सारी कहानियां एक जगह घूमती हैं। राणा संग्राम सिंह वही है जिनकी पत्नी कर्णावती थी, जिसने हुमायूं को राखी भेजी थी। बहादुर शाह गुजरात के गुजरात के बहादुर शाह से बचने के लिए राखी भेजी थी, और राखी का ऐतिहासिक प्रमाण मिलता है। तो राणा संग्राम सिंह कई कहानियों के गुच्छे में एक एक गजब के फूल है। थोड़ी सी उनकी कहानी जानते हैं। इनके पिता थे रायमल। जी हाँ, सिसोदिया वंश। रायमल थे। रायमल के तीन बेटे थे, पृथ्वीराज, जयमल और संग्राम सिंह। तो इनको तीन पुत्र थे। जब तक ये जिंदा थे तब तक तो कोई बात थी नहीं, लेकिन उत्तराधिकार के प्रश्न पर लोगों के मन में हमेशा सवाल था कि इनके बाद कौन। क्योंकि बड़े ये जरूर थे लेकिन बहुत लोकप्रिय नहीं थे, इनका भी कोई बहुत बड़ा प्रमाण नहीं था। बट ये शुरू से ही राणा संग्राम सिंह शुरू से ही जनता के मन में थे। लेकिन जनता से क्या होता है, उत्तराधिकार का प्रश्न तीनों भाइयों को आपस में करना था। ज्यों ही ये गुजरते हैं त्यों ही ये तीनों लोग एक ज्योतिषी को अपना जन्म पत्र दिखाते हैं, सब कुछ बताते हैं कि बताइए अगला बादशाह कौन होगा, अगला यहाँ का सम्राट कौन होगा mevad का, जिसकी राजधानी chittaud थी। तो ज्योतिषी ने बताया कि दोनों के भाग अच्छे तो हैं, लेकिन नक्षत्र ये बता रहा है कि राजमुकुट इनके सर पर विराजमान होगा। अब उसके बाद तो फिर पृथ्वीराज और दोनों ने मिलकर, कल्पना कर सकते हैं, रक्त के प्यासे उस सिंहासन के लिए दोनों ने मिलकर के इनके ऊपर हमला किया, और हमला ऐसा किया कि एक आंख में घुसेड़ दिया तलवार, आंख फूट गई। राणा संग्राम सिंह तो वहां किसी तरह बच के निकल लिए। अब ये दोनों को लगा कि बस हम राजा बन जाएंगे। लेकिन कुछ समय बाद उनके जो चाचा थे सारंगदेव, उन्होंने कहा कि आपस में लड़ाई करने से कोई फायदा नहीं है, चलो जो गांव की हमारी, जो कुल देवी हैं हमारे, उनके पास चलते हैं, तो जो वहाँ की संरक्षिका है उनसे पूछते हैं, क्योंकि उनको सबसे ज़्यादा हम लोग मानते हैं, उन्हीं की बात को मानते हैं, वो बढ़िया से भविष्यवाणी करते हैं। चलिए, तो वहाँ पर तीनों बारी बारी जाते हैं। सबसे पहले ये पहुँचता है बंदा, एक ऊंचे सिंहासन पर वहीं बगल में पत्थर रखा हुआ था, बैठ जाता है। फिर ये पहुँचता है, ये पहुँचते हैं तो वहाँ जगह नहीं रहती, तो वो बाघ का छाल रहता है और बाघ का छाल नीचे बिछाकर बैठ जाता है। तब वो आती है, जो संरक्षिका है, जो पुजारिन है, वो बताती हैं कि सबसे पीछे कौन आया या सबसे पहले कौन आया। तो पता चलता है कि ये सबसे पीछे आके बाघ के छाल पे बैठेंगे तो बैठे हैं। तो उन्होंने कहा कि यही बाघ के छाल वाला राजा बनेगा। उसके बाद तो फिर ये लोग लपटे मारने के लिए, लेकिन राजा सारंगदेव वहां पर थे, इनके चाचा जी, उन्होंने तलवार पर अपना वार लिया उन लोगों का और बचाया। राणा संग्राम सिंह को कहा कि तुम निकल जाओ। राणा संग्राम सिंह तो वहां निकल गए, वहां भी घायल हुए। ध्यान दीजिएगा, अस्सी घावों के आ, बिल्कुल पुरोधा थे, कहा जाता अस्सी घाव, इतना ज्यादा चोट लगा था उनको जीवन भर की लड़ाइयों में। यहां भी चोट लगा, लेकिन पृथ्वीराज और जयचंद जयमल, इन लोग के मन में था कि जब तक ये जिंदा है तब तक हम लोग राजा नहीं बन पाएंगे। फिलहाल संग्राम सिंह वहां से निकल लिए। निकलने के बाद वह थोड़ा भटकते हैं कुछ दिन तक। उसके बाद चलिए एक क्रम से थोड़ा सा थोड़ा सा आपको बताता हूं। उसके बाद मिलते हैं आ, ये श्रीनगर का जागीरदार करमचंद। श्रीनगर माने कश्मीर वाला नहीं, राजस्थान का श्रीनगर जो अजमेर में है। अजमेर आप समझ पा रहे हैं, दरगाह अजमेर। तो यहाँ का करमचंद एक एक अजीब का दृश्य देखा कि राणा संग्राम सिंह सो रहे हैं जंगल में, एक पेड़ के नीचे सो रहे हैं, वहां पर एक फन काट कर एक सर्प लेटा हुआ है वहीं पर इनके सिरहाने पर, लेकिन काट नहीं रहा है। इनको बड़ा विचित्र लगा कि इस बंदे में कुछ दम है, इसके व्यक्तित्व में कुछ ऐसा सौंदर्य है कि नाग भी मोहित है और कुछ कर नहीं पा रहा है। नाग कुछ देर बाद चला गया, इन्होंने जगाया और पूछा, हाल चाल पूछा। तो इस करमचंद ने एक ऐसा उपकार किया कि जहां से राणा संग्राम सिंह और राणा प्रताप का इतिहास मिलता है, नहीं तो इतिहास डूब गया होता। तो ये अपने घर पर ले गए, बड़ी सेवा सत्कार किया कि ये सिसोदिया वंश के वंशज हैं, और उन्होंने अपनी पुत्री का शादी भी कर दिया। कहीं कहीं कहानियां मिलती है, अपनी पुत्री का शादी कर दिया, विवाह कर दिया। हो सकता है उनके मन में कुछ महत्वाकांक्षा बढ़ी रही हो कि आगे चल के राणा बनते हैं तो हमारी बिटिया रानी बनेगी। फिलहाल उन्होंने बहुत सेवा किया। और जब पंद्रह सौ नौ में ध्यान दीजिएगा, अभी तक मैंने ये बोल जरूर दिया, अभी तक इनके पिताजी गुजरे नहीं थे, बूढ़े हो चुके थे। 1509 में जब इनके पिताजी गुजर चुके तब खबर मिली, जो इनके चाचा सारंगदेव थे, तब खबर मिली कि ये दोनों मारे जा चुके हैं, उनके दोनों भाई जो पृथ्वीराज और जयमल मारे जा चुके हैं, आप आ जाओ, लेकर के आ जाओ। पता चला कि करमचंद उनको अपने पास रखे, तो करमचंद को कहा कि लेके आ जाओ और इनका राजाभिषेक होगा। तो 1509 में राणा संग्राम सिंह आते हैं, उनका राजाभिषेक होता है। और पहली बार पूरे सिसोदिया वंश में कोई ऐसा राणा हुआ जो एक विदेशी आक्रांता से लड़ने के लिए सारे राजपूत वंशों को लगभग अपने साथ कर लिया था। नहीं तो राजपूतों में कभी एकता नहीं रही, अगर एकता रही होती तो शायद इतने बड़े बड़े आक्रांता यहां पर सफल नहीं होते। ये लोग आपस के ही घमंड में, अहंकार में, हाँ, योद्धापन में चूर होकर के लड़ते भिड़ते थे आपस में ही, और दूसरों से लड़ने की जगह पर अपने ही मार काट करके मर जाते थे। फिलहाल इन्होंने काम किया, बहुत बड़ा काम किया, और वह काम था कि सबको इकट्ठा किया कि बस अब Babar की बारी है। ध्यान दीजिएगा, इसी दौर में इन्होंने दो महत्वपूर्ण युद्ध लड़ा था, 1517 और 1518। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट परीक्षा के लिहाज से अगर देखा जाए तो ये था khatauli ka yuddh, khatauli ka yuddh और इधर बाड़ी का युद्ध, बाड़ी का युद्ध ये हमारा है कोटा में और यह धौलपुर में। धौलपुर माने राजस्थान का जिला, धौलपुर जिला है, कोटा जिला है। कोटा शिक्षा का गढ़ जो आज है, ठीक है, आपको सबको पता है। तो खतौली के युद्ध में और बाड़ी के युद्ध, ध्यान दीजिएगा, अभी तक Babar बॉर्डर पे था, याद करिए खेड़ा का युद्ध, Babar है ना, सॉरी खेड़ा नहीं, भेरा, भेरा का युद्ध, बाजौर का युद्ध, सियालकोट का युद्ध, ये सब चीजें अभी Babar, अभी Babar भारत में नहीं आया था पूर्ण रूप से। तो यहाँ पर आ, ibrahim lodi का जब शासन चल रहा था तो राणा प्रताप यहाँ हिंदवी शासन स्थापित करना चाहते थे, एक हिंदू राज्य स्थापित करना चाहते थे, और उन्होंने सोचा कि जब तक मैं ibrahim lodi को बुरी तरह परास्त नहीं करूंगा तब तक कुछ होने वाला नहीं है। तो उन्होंने सबको इकट्ठा किया और ibrahim lodi को भी पता चला कि rana sanga हमसे युद्ध करना चाहता है। तो खतौली एक गांव था हड़ौती के पास, राजस्थान में खतौली एक गांव था, वहीं पर युद्ध हुआ और भयंकर युद्ध हुआ। जब आप सोचिए पूरे दिल्ली के सुल्तान के खिलाफ युद्ध हो रहा है और उसमें जीत तो गए rana sanga बड़ी बहादुरी से, चूंकि इन लोगों का भाई मेवाड़ियों का एक इतिहास रहा है, एक लोग दस बीस पचास को मारते हैं, जीत तो गए, लेकिन इनका एक हाथ कट गया और एक पैर में इतनी ज्यादा चोट लगी कि जीवन भर के लिए लंगड़े हो गए। एक आंख तो पहले से फूटी थी, हाथ भी कट गया और पैर भी लंगड़ा हो गए, मान लीजिए एकदम बिल्कुल अपंग टाइप हो गए। लेकिन बहादुरी, जज्बा, जोश जबरदस्त था।
और उसी के एक साल जस बाद एक बाड़ी धौलपुर में यहां भी युद्ध करके आ रहा है, माने ibrahim lodi को हरा चुके थे, बस इंतजार कर रहे थे कि Babar आए, ibrahim lodi को हरा के जाए। एक तो मैंने तोड़ा है, दूसरे वो तोड़ेगा, उसके बाद तो मैं राज करूंगा ही। और सब लोग समझ भी लिए थे, सब लोग समझ भी लिए थे कि नहीं ये राणा संग्राम दिल्ली का सम्राट होंगे। ठीक है, अब यहां पर थोड़ी सी कहानी हमने देखा और वहीं पर आ, mira bai, ध्यान दीजिएगा, हल्की सी जानकारी दे दूं आपको कि राणा संग्राम सिंह का दो आ, पुत्र थे, एक भोजराज और एक रतन सिंह। ठीक, भोजराज और रतन सिंह। तो भोजराज बड़े थे, रतन सिंह छोटे थे, एक पत्नी से। दूसरी पत्नी से थे विक्रमादित्य या विक्रम और उदय सिंह। याद आया आपको उदय सिंह? राणाओं के इतिहास में, राजपूतों के इतिहास में सबसे कायर अगर कोई नाम आता है तो उदय सिंह, जिसको बचाने के लिए पन्ना ने अपने बेटे का बलिदान किया था, तो rana sanga के पुत्र थे। यह विक्रमादित्य, यह उदय सिंह। और वहीं पर ध्यान दीजिएगा, जो पृथ्वीराज था, दूसरे पेज में जो पृथ्वीराज था, जिनके बड़े भाई थे, किसके इनके बड़े भाई, उनके एक दासी का पुत्र बनवीर था। हालांकि वो चीज आप कंफ्यूज हो जाएंगे, दूसरे पार्ट में बताऊंगा। तो rana sanga के दो पुत्र, इधर भोजराज रतन सिंह, इधर दूसरी पत्नी से, दूसरी पत्नी माने जो मेन के नाम मिलता है कर्णावती, रानी कर्णावती। यानी अगर राजस्थान के इतिहास में पद्मावती का सबसे बड़ा जौहर माना जाता है तो उसके बाद सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा जौहर रानी कर्णावती ने किया था। और इसी कर्णावती ने हुमायूं को राखी भेजा था कि महमूद शाह, गुजरात का शासक महमूद शाह, हमारे पति के मरने पर, हमारे पुत्र के कमजोर होने पर, अभी छोटे होने पर, अल्पवयस्क होने पर हमारे ऊपर धावा कर लिया है, भाई अगर सहायता करो। फिलहाल वो कहानी भी बड़ी ऊटपटांग है। तो ये भोजराज से शादी होती है mira bai की। चूंकि mira bai ने अपने आप को मान लिया था कि मेरे कृष्ण मेरे प्रभु हैं, मेरे पति हैं, बचपन से ही मान लिया था, इसलिए शादी करने से बिल्कुल इनकार किया। लेकिन किसी तरह मर्यादा में बंद करके, बूंदी की थी वो, तो भोजराज से शादी हुई। लेकिन कोई जैसे लगा ही नहीं कि पति पत्नी का कभी रिश्ता रहा हो। ये भी शुरू में अनमैस थे, लेकिन बाद में धीरे धीरे भक्त बनते गए, बट सीधे साधे थे। और एक युद्ध में मारे भी गए, मारे गए, विधवा हो गई। रतन सिंह थोड़े कमजोर थे और इनका कोई राजा बनने का मतलब नहीं था, तो राजा बने ये, राजा बने ये। और ये उदय सिंह, ये उदय सिंह छोटे थे, इनको बचाने के लिए इनको भगा दिया गया था। उसके बाद पन्ना ने अपने बेटे को बलिदान किया। बाद में इनका पुत्र राणा प्रताप होता है, राणा प्रताप यानी इनके पोते थे। किसके पोते? rana sanga के पोते राणा प्रताप। ठीक है, ये दो पुत्र, ये दो पुत्र। रानी कर्णावती, वही कर्णावती हम पढ़ेंगे, इनका भी इतिहास पढ़ेंगे।
ठीक है, तो हमने देखा विक्रम, उदय सिंह, मीराबाई। अब कहानी फिर से प्रारंभ होती है। कहानी फिर से प्रारंभ होती है कि यहां पर कि जब Babar को लगा कि राणा ने हमको धोखा दिया, हमारे साथ मिलकर लड़ाई नहीं किया। राणा ने क्या आरोप लगाया कि आपके हमारी क्या बात हुई थी, इधर धौलपुर, इधर gwalior और इधर के जितने क्षेत्र थे, ये भरतपुर, जो भरतपुर, तो ये सारे क्षेत्र हमको मिलना चाहिए था, आप पहले ही कब्जा करके बैठ गए। बिल्कुल ये संभव नहीं है। ठीक है, भरतपुर जिला, इधर धौलपुर जिला, इधर gwalior, ये तीनों पर आप चढ़ बैठे हैं, जबकि ये मुझे मिलना चाहिए था समझौते में। अब मैं इसको लेकर रहूंगा। Babar ने कहा चलो देखते हैं। और Babar की सेना ने ये कहानी सुनी थी, किस्सा खूब सुना था, बाकायदे सुना था कि राणा के सैनिक बहुत वीर होते हैं, बड़े खतरनाक है, बड़े बुरी तरीके से मारते हैं। तो किसी तरह डरते डरते यहाँ पर जो ये जो bayana था, जो भरतपुर में है आज, भरतपुर जिला याद करिए, केवलादेव पक्षी अभयारण्य भरतपुर। तो bayana पर कुछ सैनिकों को भेजा इसने, किसने? Babar ने। Babar ने भेजा कि जाओ bayana पर पहले कब्जा करो। ठीक है, bayana पर कब्जा था ही Babar का, लेकिन ये देखा कि राणा प्रताप, अरे rana sanga यहां पर आ रहे हैं, तो करे फिर से जाओ उसको अपने कब्जे में लो। और इधर से राणा प्रताप आते हैं, rana sanga, सॉरी बार बार राणा प्रताप आ जा रहा है। rana sanga इधर से आते हैं bayana पर और Babar इधर से आता है, माने ये दिल्ली, ये आगरा, तो दिल्ली से इधर अपनी सेना भेजता है। अभी आया नहीं है Babar. और rana sanga ने bayana पर इतने बुरी तरीके से हमला किया कि जो वहाँ का मेहदी ख्वाजा था, जो वहाँ का किला रक्षक था, उसको बिल्कुल बंधक बना लिया, कैद कर लिया उसको और पूरा जीत लिया। और इतने बुरी तरीके से मारा लोगों को कि वहाँ की जनता, जो Kabul की जनता थी, जो Babar की सेना थी, डर के मारे भाग गई बिल्कुल, उनका हालत खराब हो गया। और Babar ने फिर से कुछ सैनिकों को भेजा कि जाओ देखो, थोड़ी सी सुरक्षा करो, उस किले रक्षक को छुड़ाओ या किले को अपने कब्जे में लो। फिर से राणा संग्राम सिंह ने उनको बुरी तरह हराया। कहां पर? bayana में। ठीक है, दो दो बार bayana में। उसके बाद धौलपुर की बात आती है। जब bayana में हार गया Babar तो धौलपुर में आता है, तो धौलपुर में बहुत बड़ा सरोवर था, बहुत बड़ा तालाब था, वहां पर अपने जो मनोबल गिर चुका था। अब सोचिए वो लोग बाथरूम और लैट्रिन के लिए बाहर नहीं निकल रहे थे कि काट डालेंगे। उस समय ये भय व्याप्त हो गया था राणा संग्राम सिंह का कि बाहर नहीं निकल रहे थे। तो Babar ने एक चाल चली, क्या चली, यहां पर धौलपुर जब आता है वो, तो धौलपुर में एक सरोवर था, सरोवर में उसने कहा कि यदि यदि अगर तुम लोग जीत जाते हो, यह राणा संग्राम सिंह से युद्ध जीत जाते हो, तो मैं इसी धौलपुर को शराब से भर दूंगा, जितनी मर्जी हो शराब और शबाब में एंजॉय करो। लेकिन हिम्मत नहीं पड़ी Babar के, क्योंकि वो देखे थे, एक तो शेरों की तरह रहते थे, मार काट देते थे, उनके ऊपर तलवार का ज़्यादा कोई असर नहीं होता था। तो उनको लगा कि यार ये सब कुछ होगा नहीं। तो Babar ने फिर कहा अच्छा चलो जाओ, कुछ अपने सिपाहियों को भेजा कि जाओ लेकर के कुछ राजपूतों का मुंडी लेके आओ। अब ये लोग जाते हैं बांका के फुसला के, कुछ लोगों को चोरी से 150 लोग जाते हैं, 10-20 मुंडी काट के लेके चले आते हैं, मतलब राजपूतों का, पीछे से धोखे से सोते हुए मुंडी काट के लेके चले आते हैं। और Babar क्या काम करता है, पैरों से उस मुंडी को मारता है, ठोकर मारता है और दिखाता है कि यही है वो राजपूत, यही है वो लोग जिनको हमारे वंशज तैमूर लंग और चंगेज खान ने अपने पैरों तले रहा है और आप लोग डर के भाग रहे हो। अरे इनको तो हमने बार बार पराजित किया है, बार बार इनको कलंकित किया है और आप लोग इनसे डर रहे हो। किसी तरह डरते डरते छोटा सा एक युद्ध और हुआ, वहां भी राणा ने पराजित किया। अब, अब लगा कि Babar को कि अब कोई आ, रास्ता नहीं दिख रहा भागने का, लेकिन इज्जत से भागा जाए, भागा जाए तो इज्जत से भागा जाए, क्योंकि दो तीन युद्ध छोटे छोटे हो चुके थे, हरा चुके थे। ध्यान दीजिएगा, ये क्या है, bayana, ये धौलपुर और ये gwalior, gwalior माने मध्य प्रदेश, ये gwalior, ये सब तीनों एक ही क्षेत्र था। यहाँ का ये सिस्टम था कि जीतने के बाद ये राणा को मिल जाएगा, लेकिन नहीं मिला तो वही युद्ध हुआ। तो bayana में बुरी तरह हराया, धौलपुर में बुरी तरह हराया, ठीक है, धौलपुर में भी युद्ध हुआ, जो वहां भी जहां पर शराब भरना चाहता था वहां भी युद्ध हुआ, वहां भी बुरी तरह हराया। उसके बाद एक दो बार और कुछ लोगों को भेजा, लेकिन राणा के सेनाओं ने मार के भगा दिया। अब तो आतंक मच गया। अब Babar को लगा कि यहां से जाना मुनासिब होगा, लेकिन कम से कम कुछ वीरतापूर्वक इतिहास को लेकर चले। वही Kabul की गरीबी में चल के बसना ही है तो कम से कम कुछ इतिहास करके बसे। अब इसने क्या काम किया, फिर सारे योद्धाओं को बुलाया। आपने साथियों देखा होगा पद्मावती फिल्म, उसमें जो मिस्टर रणवीर सिंह है, कैसे जो अलाउद्दीन खिलजी के रोल में किस प्रकार से जब देखता है कि उसकी जनता थोड़ी सी भयभीत हो रही है, भागने का प्रयास कर रही है, किस प्रकार से ड्रामा किया था उसने, ठीक है, झंडा गिरा करके। उसी प्रकार से Babar ने कुरान मंगवाई और वहां पर शपथ लिया कि आज से मैं शपथ लेता हूं, कुरान की शपथ खाता हूं। कुरान माने मुस्लिम धर्म ग्रंथ, एक पवित्र धर्म ग्रंथ जो उनके लिए सब कुछ है। उन्होंने कहा कि आज से हम लोग प्रण करते हैं कि जब तक विजय नहीं होगा हम लोग शराब नहीं पिएंगे। और बड़ी महंगी महंगी जो वहां से लेकर के आया था शराब कुछ, उसको उसने तलवार से तोड़ा, तोड़ दिया, तोड़ के बहा दिया। बहाने के बाद कसम खाता कि जब तक हम लोग जीतते नहीं है, राणा संग्राम को हराते नहीं है, तब तक न तो शराब पिएंगे न तो औरत को हाथ लगाएंगे। माने पति पत्नी का रिश्ता भी नहीं रहेगा और दूसरे शराब को हाथ नहीं लगा, माने शराब और शराब दोनों को हाथ नहीं लगाएंगे, जिससे हमारी ऊर्जा बरकरार रहेगी और हम लोग लड़ेंगे। माने Babar ने और ये भी कहा, खूब जम करके एक नारा दिया, एक नेतृत्व क्षमता जिसको बोलते हैं, इतना बढ़िया भाषण दिया पागल बनाने के लिए अपनी जनता को। उसने कहा कि अगर हम मरते हैं, अगर हम मरते हैं तो हमको जन्नत नसीब होगा, हमको हूरें मिलेंगी, अगर हम जिंदा रहते हैं तो पूरा भारत का साम्राज्य हमारे कदमों तले होगा। उसने सब्जबाग दिखाया कि कल्पना करो अगर हम जीत जाते हैं तो हमको कितने जवाहरात मिलेंगे, कितने। दरअसल वह पानीपत में इतना लोगों को बांट चुका था पैसा और जवाहरात कि लोग इसीलिए और घर जाना चाह रहे थे। उसका उल्टा असर हुआ था। लेकिन उसने कहा कि मान के चलो भारत पर अगर हमारा कब्जा हो जाता तब क्या होगा, हम लोग कितने बड़े अमीर हो जाएंगे और यहीं पर रह जाएंगे। अगर मान के चलो यहाँ नहीं भी रहना है तो हम लोग अपना सब ले चलेंगे, Kabul में रहेंगे, बांटेंगे, थोड़ा वहाँ धनी हो जाएंगे। और इतना बढ़िया सुंदर लेक्चर दिया उसने कि कहा कि अच्छा, उसके बाद कह रहा है कि जिसको जाना हो Kabul चले जाओ, जिसको Kabul जाना चले जाओ, लेकिन असर तो कर चुका था। उसने कहा चलो एक बार और चलते हैं, तो छोटी सी सेना भेजा, फिर हरा दिया राणा ने। अब उसने चाल चला कि राणा के पास संधि पत्र भेजा, संग्राम सिंह हम संधि करना चाहते हैं। और राणा संग्राम सिंह को यह आशा था कि ये जरूर चाल चलेगा, उसने इनकार कर दिया। बिल्कुल उसने इनकार कर दिया कि हम ये सब नहीं करेंगे और युद्ध करना हो तो कहाँ पर युद्ध? khanva. khanva कहाँ था? यहीं bharatpur में। साथियों bharatpur में यही khanva. khanva ये bharatpur राज्य में और आगरा से मेरे ख्याल से 40-50 किलोमीटर मात्र और फतेहपुर सीकरी से 10-15 मील, माने बहुत नज़दीक। यही khanva के मैदान में ये हुआ कि अब अंतिम युद्ध होगा। Babar ने कहा कि चलो अब जो होगा होगा, अब अंतिम युद्ध होगा। और उधर राणा संग्राम सिंह भी बोले चलो ठीक है। उनके साथ तीन लोग थे, एक तो सिलहदी था, सिलहदी, एक दूसरा हसन खां मेवाती, हसन खां मेवाती और दूसरे महमूद खां। ठीक है, ये अलवर के राजा थे। ये भी एक जगह का छोटा सा राजा था। हसन खां मेवाती बहुत ही गजब का नाम इतिहास में, और महमूद खां ibrahim lodi का छोटा भाई था। ध्यान दीजिएगा, इसको राणा संग्राम सिंह ने कहा था कि चलो तुमको दिल्ली में काफी अच्छा पद मिलेगा। ये तीनों राणा संग्राम सिंह के साथ थे। अब Babar ने सोचा कि पहले Babar ने कहा कि अब छल बल से जीतना होगा, लग रहा है रण कौशल से हम लोग नहीं जीत पाएंगे। तो उसने भेजा कि जाके देखो राणा के आ, सेना में कौन ऐसा जो बिक सकता है। तो बिकने के लिए इनसे पहले कांटेक्ट किया गया और इनसे दोनों से कहा गया कि आप लोग मुस्लिम हो, जबकि ये राजपूत थे पहले, इनको मुस्लिम आ, इनके वंशजों में बनाया गया था।
बट फिलहाल हसन खां मेवाती और इन दोनों से संपर्क किया गया, क्योंकि इनसे कोई संपर्क का मतलब नहीं था। तो इन दोनों संपर्क किया गया कि अगर आप हमारे में आ जाते हैं, हमारे दल में, तो आपको ये मिलेगा वो मिलेगा, मनमान लालच दिया। इसने कहा कि न्याय सवाल नहीं उठता, मैं राणा के लिए मर जाऊंगा लेकिन गद्दारी नहीं करूंगा। बट ये बिक गया। इसने कहा कि ऐन मौके पर मैं आपको सहायता करूंगा, सिलह दी। अब युद्ध की बारी आती है साथियों। khanva के मैदान में ध्यान दीजिएगा, कौन सी नदी थी? गंभीरी नदी। सारी चीजें जब मैं प्रश्नोत्तर कराऊंगा, इसके बाद हमारा Babar पे प्रश्नोत्तर वो होगा, चाहे वो आईएएस हो चाहे पीसीएस हो, हर तरीके के लिए Babar जब प्रश्नोत्तर होगा तब ये सब चीजें आएंगी, ठीक है। सहयोग कौन, बाद में कौन, बाड़ी की युद्ध, ये वो युद्ध और कौन सी नदी। तो गंभीरी नदी के बगल में khanva नामक स्थान पर जो सेनाएं एकत्रित हुई, वहां पर अब हुआ कि चलो अब युद्ध होगा, जम के होगा। और किस 16 मार्च, 16 मार्च 1527, यानी जस्ट एक साल बाद, किसके, आ, पानीपत के बाद 16 मार्च 1527 को दोनों सेनाएं आमने सामने हुई। और इस बार Babar ने चमड़े का नहीं, जो बैलगाड़ी थी फिर से वही सिस्टम लगाया। बैलगाड़ी में बैल तो थे नहीं, हाँ इस बार लोहे का सिक्कड़, सिक्कड़ लगाया। उसके पीछे ध्यान दीजिएगा, ये जो सेना थी खंदक वाला खाई वाला तो था ही, उसके पीछे ये बैलगाड़ी वाला, उसके पीछे तोप, और फिर यहां पर तुलगुमा, एक दाहिना एक बायां। तुलगुमा क्या करता था आपको बताया था मैंने, वो यहां से एकदम पीछे हमला करता था, इधर से पीछे हमला करता था। माने अब उसके बाद सारे युद्ध का वर्णन करना बहुत अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन भयंकर युद्ध हुआ। शुरू में राणा संग्राम सिंह वीर तो थे, लेकिन टैक्टिक्स, इसको बोलते हैं रणनीति, युद्ध रणनीति उनके पास बहुत ज्यादा नहीं थी। बहादुर तो बहुत थे। और हाँ एक चीज और कि Babar की सेना 35 से चालीस हजार थी, लेकिन Rana Sanga का ज्यादा था, 80 से नब्बे हजार लगभग सेना थी। पहली बार राजपूत सेना में ऐसा लग रहा था कि बहुत ज्यादा डबल तिबल है, क्योंकि ये लोग बड़े मुट्ठी पर रहते थे और अच्छे अच्छे को हराते थे, मरते थे। लेकिन यहां पर Babar से ज्यादा सेना थी, इसलिए कि राणा संग्राम सिंह ने सबको इकट्ठा किया था। और एक ऐसा युद्ध होता है जिसमें संग्राम सिंह एकदम बिल्कुल हावी थे, शुरू से ही हावी थे। इधर से भी मार किए, उनके दाहिने तुलगुमा मार किए, बाएं मार किए, दाहिने पर हुमायूं था वहां को ध्वस्त किया, करावल को ध्वस्त किया, हरावल को ध्वस्त किया, कुल किया। लेकिन जो तोप था उस्ताद अली, मुस्तफा अली, उनकी सेना और इसकी रणनीति धीरे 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 सब कुछ पलट के रख दिया। गिर गए राणा संग्राम सिंह, गिर गए, घायल हो गए, वहां भी घायल हो गए। चूंकि वो इतने युद्ध लड़े थे, इतना ज्यादा घायल थे कि कैसे बिना एक हाथ का, बिना एक पांव का बंदा कैसे लड़ रहा था, कल्पना कर सकते हैं, केवल अपने जोश और बहादुरी के बूते। लेकिन वहां वो गिर चुके हैं, वहां वो धरती पे आ चुके हैं। तब वहां पर एक नाम आता है, झाला अज्जा।
साथियों, ये झाला जो है ना, ये ऐसे राजपूतों में कुछ ऐसे लोग थे, आगे बताऊंगा। झाला मान सिंह, जब राणा प्रताप घायल हो चुके थे तो राणा प्रताप जब युद्ध से नहीं जाने को तैयार थे या घायल हो चुके थे, वहां मारे जाते हल्दी घाटी के युद्ध में, तो वहां पर झाला मान सिंह ने उनकी, उनका मुकुट लगा करके, उनके लगभग बहुरूपीय थे, माने उनका हमसकल थे, तो उन्होंने अपने को काट करके, कटवा करके और राणा को बचाया था। उसी प्रकार झाला अज्जा यहाँ पर उनका मुकुट पहन लिए, किसके? राणा संग्राम सिंह के, और किसी तरह उनको निकाल के ले गए, वो बेहोश हो गए थे। राणा संग्राम सिंह के कुछ मित्र, उनके दोस्त, कुछ उनके सिपा सालार उनको उठा के ले गए बाहर, ये रहेंगे तो फिर से सेना एकत्रित होगी, फिर से लड़ाई होगी। और झाला अज्जा वो बहादुरी दिखाता है। ये हसन खान मेवाती, ये भी इतनी गजब का जवार, ये दस बारह हजार सेना को लेकर के जुड़े थे राणा संग्राम सिंह से। और ये झाला अज्जा ने वो तलवार के जौहर दिखाए कि Babar की हालत खराब हो गई, लेकिन छोटी आ, मतलब सेना बची थी, मारे गए, ये भी मारे गए, ये भी मारे गए, बहुत से राजपूत राजा जो थे जिन्होंने सब किया था वो भी मारे गए। ये ऐन वक्त पर खतरा क्या हुआ था, ऐन वक्त पर कम से कम दस से पंद्रह हजार को ज्यों ही लड़ाई शुरू होती है ये अलग हो जाता है, जाके Babar में मिल जाता है। ये गद्दार माना जाता है, गद्दार माना जाता है। यद्यपि मुस्लिम था लेकिन ये इसका वंशज राजपूत, राजपूतों का था। कहा जाता है कि इसने गद्दारी किया, सिलहदी ने, ध्यान दीजिएगा सिलहदी। तो हसन खां मेवाती मारे गए, महमूद खां तो समझ ही सकते हैं कि कितना बड़ा क्या कैसा योद्धा रहा होगा, किसी तरह अपना काम चलाया। और सिलहदी अलग हो गया, बिल्कुल वहीं से सारा गणित गड़बड़ा गया। लेकिन फिर भी ये लोग अपने बहादुरी से लड़े और अंततोगत्वा khanva के युद्ध में राणा की हार हुई। राणा संग्राम सिंह को लोग उठा करके लेके जाते हैं एक जगह जो अजमेर में इस समय है, वहां पर, सॉरी जयपुर में, जयपुर में उठा के लेके जाते हैं बगल में ही। अब वहां जब उनको होश आता है तो बोलते हैं कायरों की तरह कि तुम लोग मुझे उठाकर लेके आए, अपने सिपा सलाह को इतना गाली देते हैं, डांटते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे, रणभूमि में मुझे मर जाने दिया होता, मुझे उठाकर यहां क्यों लाए। बहुत समझाते हैं लोग, लेकिन कहे नहीं, हम लोग अपने पत्नियों को मुंह क्या दिखाएंगे, अपने परिवार अपने बच्चों को कैसे समझाएंगे वीरता की वो कहानियां के भाग क्या है, Babar से लड़ करके भाग के पीछे आ गए। उन्होंने कहा कि मुझे युद्ध में लेके चलो, युद्ध में लेके चलो, लेकिन उनके जो सेनानी थे, सेनापति थे, बिल्कुल मना किए, बड़े जिद पे अड़े रहे, जिद पे अड़े रहे। देखिए फिलहाल बाद में बात होगी। अब उनको लगा कि राणा संग्राम सिंह झूठ मूठ के अपने बहादुरी के चक्कर में सबको मरवाएंगे, कुछ हो नहीं पाएगा क्योंकि सारी सेना मारी जा चुकी है, अब क्या होगा। तो कहानी मिलती है वहां राणा संग्राम सिंह को जहर दे दिया, उनके सिपा सालारों ने ही जहर दे दिया, उनको मार दिया, ठीक है। आ, और वहीं पर उनका समापन हुआ। लेकिन इतने पर Babar रुकता नहीं है। Babar ने कहा कि राणाओं ने हमारे साथ ऐसा खेल खेला है, जाकर के जितने लोग बूढ़े बुजुर्ग महिला बच्चे जितने सबके मुंडी काट के लेके आओ। और भागते हुए सेना, जो और जगह से सेना आई थी जो कमजोर थी, भागते हुए को पकड़ा इन्होंने, पकड़ पकड़ के मुंडी काटा, ऐसा लेके जैसे तरबूज को लेके आ रहा हो, मुंडी काट के हजारों मुंडी, पैंतीस फीट, लगभग पैंतीस फीट ऊंची दीवार बनवाया मुंडी पर। ध्यान दीजिएगा, मुंडियों की दीवार पैंतीस फुट मामले नहीं होता है। और यह दिखाने के लिए कि देखो हम लोग, और नचा नचा के भाले में अपने लगा लगा के पैंतीस फीट की ऊंची दीवार बना के वहां पर पत्थरों से मारा, वहां पर झंडा गाड़ के और बढ़िया सा लेक्चर दिया Babar ने कि बस असली चीज तो अब हम लोग विजय कर चुके हैं, अब यहीं रहेंगे। और उनका भी जोश दुगना हो गया उनके सेनापतियों को। वहीं पर उसने एक उपाधि धारण की, क्या? गाजी। गाजी माने गाज गिराने वाला, बिजली गिराने वाला। तो khanwa युद्ध के बाद इसने एक उपाधि धारण की, गाजी। ठीक है, याद करिए जिस समय ये जा रहे थे, जिस समय कुमकुम और केसर लेकर के रानी कर्णावती इनको सजा के जा रहे थे, सजा स, मतलब सजा कर भेज रही थी, उसी समय राणा उतर गए। और ये उतरना अशुभ माना जाता था। सब लोग दहल गए वहां पर, रानी भी दहल गई। उन्होंने कहा क्या हुआ महाराज? तो उन्होंने कहा कि पहले मीरा को बुलाओ। मीरा जब तानपुरा लेकर के और विधवा के वेश में आती है तो उनका कलेजा फट जाता है, लेकिन बोलती हैं कि बोलते हैं कि मीरा मैं तो जा रहा हूं अपने पुत्र रतन सिंह के साथ, छोटे पुत्र, हमारा कोई भरोसा नहीं कि लौटेंगे कि नहीं लौटेंगे, ये मेवाड़ तुम्हारे कदमों में है, मेवाड़ की रक्षा तुम करना। mira bai रोते हुए बोली कि अपने जी जान से ज़्यादा इसकी रक्षा करूंगी। यद्यपि वो धर्म कर्म में व्यस्त हो गई, लेकिन फिर भी मीरा का इतिहास तो मीरा का इतिहास है, दूसरे भाग में हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पर कुछ पॉइंट हमने देखा। अब देखते हैं यहाँ पर bayana जो जिसको हराए थे किले में, ठीक है, गवर्नर मेहदी ख्वाजा वहां का, जिसको किले में बंद कर लिया था, सिलहदी मेवाती, हसन खां मेवाती और महमूद खां, ये ये Rana Sanga के साथी थे। Kabul का ज्योतिषी, जी हाँ, उसी दौर में मैं भूल गया इसको, Kabul का ज्योतिषी भी बोला था कि Babar इस बार तुम्हारी हार होगी।
और जब इनके सेनाओं ने कहा, जब दो तीन बार हार चुके और सेनाओं ने भी कहा कि अरे भैया Kabul का जो जोशी उसने भी कहा था कि इस बार Babar की हार होगी, चलो लौट चलो घर को, बड़ी बुरी हार होगी और सब मारे जाएंगे। तो उसने कहा कि ऐसे ज्योतिषी वोतिषी बहुत देखा हूं, ठीक है, हम लोग जीतेंगे तो जीतेंगे। तो Babar ने इसको भी झूठा साबित किया। कुरान और पत्नी मैंने कहा कसम खिलाया। श्रीनगर का जागीरदार करमचंद जिसने बचाया था किसको, राणा संग्राम सिंह को। राणा संग्राम सिंह ने उसको अपने कई जागीर दिया, उसको अपने युद्ध काल में, माने अपने शासन काल में कई जागीर दिया इनको, बहुत बड़ा आदमी बना दिया, फायदा उठाया। और झाला अज्जा जो उनका मुकुट पहनकर लड़ रहे थे और जिन्होंने राणा संग्राम सिंह के बदले में अपने को उत्सर्ग किया, ठीक है। और बसुआ, बसुआ जहां पर लेके आए थे, जहां पर उनकी मौत हुई थी, कहां पर, किसकी, राणा संग्राम सिंह का। खतौली बाड़ी युद्ध गंभीर नदी के किनारे, ठीक है साथियों। यद्यपि मुझे लगा था कि मैं अगर बहक जाऊंगा तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, लेकिन पता नहीं, मेरे ख्याल से एक लिमिटेड वीडियो रहा। आप लोग देखिएगा जरूर, मन से दो तीन बार देखिएगा, एकदम एक एक चीज याद हो जाएगा। उसके बाद आगे चलते हम लोग, अभी एक युद्ध या दो युद्ध और बचा है Babar का, Babar के साथ कहानियां चलती हैं और फिर से देखेंगे। लेकिन राणा संग्राम सिंह को जरूर पढ़िएगा, दो तीन बार देखिएगा, जैसा हो कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है साथियों। इतिहास कहानियों के माध्यम से नमस्कार।